हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक बहुत ही रिस्की स्टॉक के बारे में एनालिसिस करने वाले हैं और ये रिस्की के साथ साथ इंटरेस्टिंग भी हो जाता है। नाम है hindustan petroleum share के बारे में, बिजनेस के बारे में हम बात करेंगे और क्या आने वाले समय में एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं एचपीसीएल से, उसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले अर्निंग्स की मैं आपके साथ बात करूं तो कंपनी ने जो 9 महीने हैं अप्रैल से दिसंबर बहुत बड़ा लॉस किया हुआ है, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे क्वार्टरली रिजल्ट्स आ रहे हैं, क्वार्टर 1 2 3, ये अर्निंग्स जो है सीक्वेंशियली अच्छी हो रही है, इंप्रूव हो रही है। और जो फाइनल रिजल्ट आएगा क्वार्टर 4 का, जो कि अभी तक डेट आई नहीं है लेकिन मई में एक्सपेक्टेड है, तब उम्मीद है कि नतीजे अच्छे हो सकते हैं। और अभी का जो फाइनेंशियल ईयर है 2024, इसका मतलब है जो अप्रैल 2023 से मार्च 2024, ठीक है, और फिर अगला जो साल जो होने वाला है रिकवरी होना शुरू हो जाएगा। तो यहां पर सबसे बड़ी एक्सपेक्टेशन क्या होगी? टर्न अराउंड की एक्सपेक्टेशन यहां रहेगी। मतलब बिजनेस एक तकलीफ से गुजर रहा है और यहां पर टर्न अराउंड का एक्सपेक्टेशन हो सकता है। तो सबसे पहले हम तकलीफ की बात कर लेते हैं। देखिए, ये जब डेटा आपके सामने है फरवरी 9 2023 का, ये कौन सा डेटा है? जो कंपनी एचपीसीएल के अप्रैल से दिसंबर तक के रिजल्ट्स आए थे, जो आपके सामने मैं लाइव लेके आ रहा हूं। देखिए, यहां पर अगर आप कंपनी का अगर आप रेवेन्यू देखेंगे, ठीक है, कि कंपनी ने कैसा यहां पर, अ, इनकम की है, रेवेन्यू किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं 3,52,000 करोड़ का रेवेन्यू उन्होंने किया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा रेवेन्यू है। अगर वही अप्रैल से दिसंबर 2021 देखेंगे तो 2,70,000 करोड़ का रेवेन्यू है। तो रेवेन्यू से हमको पता चला कि कंपनी का बिजनेस हो रहा है, जो पेट्रोल के, जो डीजल के, जो एलपीजी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो बिक रहे हैं। लेकिन जब मैं प्रॉफिट्स के नंबर पर आता हूं, ये देखिए, ये है नेट प्रॉफिट के नंबर्स, वहां आता हूं तो मुझे शॉक लग जाता है। ये देखिए, 12,196 करोड़ का ये लॉस हुआ है 9 महीनों की अगर हम बात करें, अप्रैल से दिसंबर 2022 में, और अभी जनवरी फरवरी मार्च के जब रिजल्ट्स आएंगे तो ये नंबर्स चेंज हो जाएंगे, ठीक है। अगर वही अप्रैल से दिसंबर 2021 में आप देखेंगे तो कितना था, 4,587 करोड़ का प्रॉफिट था। और प्रॉफिट था तो आपने देखा था पिछले साल डिविडेंड भी बहुत अच्छा आया था, और इस साल देखिए अभी तक तो लॉस है, लेकिन एक अच्छी एक कहते हैं ना थोड़ा सा उम्मीद की क्या किरण है, तो वो ये है कि क्वार्टर 3 में उन्होंने 172 करोड़ का प्रॉफिट किया था। अब ये इतना बड़ा लॉस क्यों हुआ? देखिए, जो जून क्वार्टर था वो अकेला ही एक ऐसा क्वार्टर था जहां कंपनी ने 10,000 करोड़ का नुकसान कर दिया था। लॉस होने का कारण था जो क्रूड के जो भाव थे वो बहुत ज्यादा बढ़ गए थे, उससे कंपनी को लॉस हुआ। तो ये चीज हमको समझना है। जो मार्केटिंग का जो उनका बिजनेस है, जो पेट्रोल और डीजल जो पंप्स में जो प्रॉफिट्स उनका हो रहा था, जो मार्जिन्स थे, वो टोटली नेगेटिव हो गए। अब बात करेंगे लेटेस्ट फाइनेंशियल नंबर्स के बारे में। जैसे आप देख सकते हैं मार्केट कैप कंपनी का देखेंगे 34,000 करोड़ के आसपास में है। प्राइस टू अर्निंग है ही नहीं, जो कि मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में ही कहा था कि एक बहुत ही रिस्की स्टॉक है। प्राइस टू अर्निंग ना होने का कारण क्या है कि जो अर्निंग जो होगी वो नेगेटिव होगी। हमने देखा यहाँ पर हमारे सामने, ये देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये 12 महीनों का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 8,570 करोड़ है, 9 महीनों का मैंने आपके सामने दिखाया था। तो कंपनी का यहाँ पर लॉस ही लॉस है, और चूंकि लॉस है तो पी रेशियो भी यहाँ पर हमको दिखा नहीं रहा है। फिर अगर आप ईवी बाई एबिटा भी देखेंगे, ये भी आपको नेगेटिव देखने को मिलेगा। तो उस हिसाब से हमको जो पीई रेशियो भी जो है कोई यहाँ पर आप देख सकते हैं उनको मीडियन मिला है 5 का, और अभी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अब यहाँ एक ही एक्सपेक्टेशन है कि क्रूड के प्राइसेस कम हो और कंपनी को प्रॉफिट्स मिलना शुरू हो। अब यहाँ एक और इंटरेस्टिंग चीज हो गई है, जब हम क्रूड के प्राइसेस देख रहे हैं, ओपेक ने बहुत ही रिसेंट में, नहीं तो बीच में क्या हो गया था, सेवेंटी डॉलर, सेवेंटी फाइव डॉलर तक प्राइस आ गए थे, लेकिन ओपेक ने अभी अप्रैल की बात है, उन्होंने क्या किया है कि कहा है कि हम अपना क्रूड का जो प्रोडक्शन है वो कट कर देंगे। उससे क्या होगा, प्रोडक्शन कट करने से फिर से तेल के भाव ऊपर चले जाएंगे, और तेल के भाव फिर से ऊपर चले भी गए हैं, लेकिन फिर भी ब्रोकरेजेस का मानना है अगर 80-90 डॉलर के आसपास रहे तो भी थोड़ा सा प्रॉफिट तो ये कर ही सकते हैं। अगर बहुत ज्यादा अगर बढ़ जाता है, 100 डॉलर के ऊपर बढ़ जाता है, तो फिर थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है। अगर आप 5 साल का पी रेशियो देखेंगे तो बहुत डेटा यहां पर अभी नहीं मिल रहा है। प्राइस टू बुक अगर आप देखेंगे तो अभी 1.1 का 5 साल का एवरेज प्राइस टू बुक है। 10 साल का जो एवरेज प्राइस टू बुक जो वैल्यूएशन उनको मिला है 1.3 का मिला है, और अभी रिसेंट में प्राइस टू बुक 1.2 के आसपास है, जो कि अपने हिस्टोरिकल लेवल के आसपास ही है। अब हम बिजनेस में क्या लेटेस्ट हो रहा है और एक्सपेक्टेशन के बारे में बात करेंगे और mutual fund की एक्टिविटीज के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप हमारा अर्ली फाइनेंशियल AZadi ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर मैं latest live free master class लेता रहता हूं, लेटेस्ट मार्केट अपडेट्स और फ्री मटेरियल्स अपलोड करता रहता हूं जो जिन्होंने ऐप डाउनलोड किया हुआ है। और यहां पर कुछ courses भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं हैवी डिस्काउंट्स में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक को दिया हुआ है। ये है क्रूड के प्राइसेस, आप देख सकते हैं ये अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये किस हिसाब से क्रूड के प्राइसेस 120 डॉलर चले गए थे। तो चूंकि क्रूड के प्राइसेस ऊपर गए, लेकिन हमारे यहाँ भी तेल के दाम बढ़े हैं, लेकिन पेट्रोल के दाम उतने नहीं बढ़े थे। जी, जब हम दूसरी एनालिसिस करते हैं ओएनजीसी की, आईओसीएल की, तो ये जो डेटा रहता है ये हर बार एक तरीके से हमारे सामने आ जाता है, ठीक है। लेकिन अभी एक्सपेक्टेशन है और हो भी रहा है 80-90 डॉलर के आसपास में, और ये रहे तो एटलीस्ट थोड़ा बहुत, अ, जो है थोड़ा प्रॉफिट्स यहां पर बन सकता है। अब उससे क्या हुआ था, जब अप्रैल में, जून में, उस समय में जैसे ये पेट्रोल का जो नंबर है वो पेट्रोल बेच रहे थे, हर लीटर पेट्रोल पर वो 10 रुपए का नुकसान कर रहे थे। डीजल में 16 रुपए का नुकसान कर रहे थे। इनफैक्ट अभी भी क्वार्टर थ्री में भी डीजल में अभी भी नुकसान कर रहे हैं, जो कि एक्सपेक्टेशन है कि अभी क्वार्टर फोर में डीजल में थोड़ा बहुत प्रॉफिट आए। क्वार्टर थ्री में पेट्रोल में थोड़ा सा प्रॉफिट ऑलरेडी आ चुका है। अब एक्सपेक्टेशन है कि यहां पर प्रॉफिट, इसीलिए क्वार्टर फोर रिजल्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। लेकिन ये जो एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जो टर्न अराउंड है उसका एक्सपेक्टेशन हो सकता है कुछ म्यूचुअल फंड भी कर रहे हैं। जहां पर मैं देख पा रहा हूं कुछ prominent mutual fund, Kotak emerging equity, ICICI Prudential mid cap, Franklin India smaller, फिर DSP tax saver, DSP equity opportunity, इन लोगों ने ऐड किया हुआ है। और मिरई एसेट लार्ज कैप ने थोड़ा सा अपना पोजीशन को ट्रिम किया हुआ है। तो मैक्सिमम म्यूचुअल फंड थोड़ा बाइंग कर रहे हैं। इनफैक्ट फरवरी से मार्च आप देखेंगे थोड़ी बाइंग हुई है, नहीं तो दिसंबर के बाद जनवरी फरवरी में थोड़ा सेल हुआ था, मार्च में थोड़ी सी बाइंग हुई है, जो कि थोड़ा सा उम्मीद जता रही है कि म्यूचुअल फंड थोड़ा सा धीरे धीरे पॉजिटिव हो रहे हैं। लेकिन अभी भी जो फाइनल डेटा आएगा वो मई के महीने में ही आएगा। तब तक के लिए hindustan petroleum पर एक ही चीज मेरा कहने का रहेगा, ये कॉन्ट्रा, कॉन्ट्रा और कॉन्ट्रा स्टॉक है, जहां पर उम्मीद की जा रही है टर्न अराउंड की, और अगर टर्न अराउंड होता है तो प्रॉफिट्स भी आएंगे, प्रॉफिट्स भी आएंगे तो जो रेशियोज जैसे पीई रेशियो हमने देखा, ये सब रेशियो भी हमको दिखना शुरू हो जाएगा और हो सकता है अगले फाइनेंशियल ईयर में हमको डिविडेंड भी देखने को मिले, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज रहने ही वाली है। साथ में ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन और मार्केटिंग मार्जिन एक की ट्रिगर यहां पर होने वाला है, ये जितना बढ़े वो एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। और साथ साथ जब हम एचपीसीएल की बात कर रहे हैं तो राजस्थान और विशाखापट्टनम में रिफाइनरी कमीशन भी होने वाली है, ये भी एक की ट्रिगर अगले कुछ दिनों में होने वाला है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। लास्ट में एक ही चीज है, ये कॉन्ट्रा और टर्न अराउंड का एक्सपेक्टेशन hindustan petroleum में है, जहां पर की डेटा, इंपॉर्टेंट डेटा क्वार्टर फोर में आएंगे। और एक और रिस्क को हमको ध्यान में रखना है जब हम एचपीसीएल की बात कर रहे हैं कि तेल के भाव अगर सौ डॉलर फिर से टच कर जाते हैं तो ये नेगेटिव होगा, तेल के भाव अस्सी नब्बे के आसपास में रहते हैं तो न्यूट्रल है, ठीक ठाक है, और अगर तेल के भाव नीचे जाते हैं तो फिर बहुत ही अच्छा है एचपीसीएल के लिए। तो देखते हैं, ये एक साइक्लिकल सेक्टर है, उसको भी हमको ध्यान में रखना है जहां पर हम रिकवरी का एंटिसिपेशन कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने चैनल अर्ली फाइनेंशियल AZadi को। Thank you दोस्तों।